Hello everyone, you are welcome to best notes tutorial. और अब हम बात कर रहे हैं जियोग्राफी की। तो आज से हम जब जियोग्राफी पढ़ेंगे तो दो तरह से जियोग्राफी को पढ़ा जाता है जो हम कॉन्सेप्ट बिल्ड करेंगे। एक तो आपका है इंडियन जियोग्राफी है, एक वर्ल्ड जियोग्राफी है। अब जब हम जियोग्राफी को पढ़ने जा रहे हैं तो दो तरीके से जियोग्राफी पढ़ी जाएगी। एक तो आपको जो मैप है उसका बहुत अच्छा नॉलेज होना चाहिए, चीज़ों को लोकेट कर पाएँ आप, ठीक है, बहुत अच्छे से। और दूसरा यह है कि जो टर्म्स होते हैं, कि जैसे मैंने कहा कि जो हेलियोसेंट्रिक कॉन्सेप्ट है, ठीक है, हेलियोसेंट्रिक कॉन्सेप्ट है, अवधारणा है, या जियोसेंट्रिक कॉन्सेप्ट है, तो वो क्या चीज़ें हैं। या अगर हमारे पास आ जाता है कि जो बिग बैंग थ्योरी है वो क्या है, तो चीज़ों के बारे में हमारे पास एक क्लियर अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए। पीछे भी आप लोगों ने देखा होगा कि चाहे उत्तराखंड है और चाहे हिस्ट्री है, अगर आप देखेंगे कि उसमें एक पूरी तरीके से हिस्ट्री को कंप्लीट किया गया है और एक पूरे तरीके से उत्तराखंड को कंप्लीट किया गया है। इसी तरीके से हम जो जियोग्राफी के हैं सारे टॉपिक्स क्लियर करेंगे और आपको पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है, काफ़ी टाइम है हमारे हम हमारे पास। आप लोग जितना हमने अभी तक पढ़ा है उसे आप लोगों को रिवीजन मोड में डालना है। रिवीजन के लिए आपको अपनी स्ट्रैटेजी बनानी चाहिए। अब चलिए जियोग्राफी को स्टार्ट करते हैं। और अभी मैं आप लोगों को बता रहा हूँ कॉस्मोस के बारे में या ब्रह्मांड के बारे में। जो इंग्लिश मीडियम के हैं वो आप लोग देख सकते हैं कि अगर हीलियोसेंट्रिक है या जियोसेंट्रिक है, ये सारी चीज़ें आप लोगों को सुन के ही समझ में आ जाएगी। बस जो वर्ड है जैसे अवधारणा है तो इनको मैं इंग्लिश में बोलने की कोशिश करूँगा कि ये आपका हो गया कॉन्सेप्ट, ठीक है। अब सारा अगर मैं ट्रांसलेशन ही करता रहूँगा तो हो सकता है कि बहुत ज़्यादा टाइम लगे एक ही वीडियो में। तो आप लोगों को क्या करना है, सुनना ज़्यादा है और फिर आप धीरे धीरे अपने नोट्स, आपको चीज़ें समझ में आने लग जाएंगी। तो यहाँ पर तीन चीज़ें आप लोगों को समझनी है। एक तो है आप लोगों को ये जो टाइमलाइन है ये समझनी है कि आज तक जो भी बातें कॉस्मोस के बारे में कही गई हैं, ब्रह्मांड के बारे में कही गई हैं, वो कब कब कही गई हैं। तो सबसे पहला जो है बात कही थी वो कही थी टॉलमी ने, और फिर उसके बाद आया था 1543 में कॉपरनिकस ने कही थी, आ, कहा था कुछ। फिर उसके बाद है आपका 1805 में हर्शेल ने, फिर आपका है पी हबल ने, और फाइनली जो सिक्सटीन सेवेंटी था उसमें बिग बैंग थ्योरी को इंट्रोड्यूस किया था किसने, जॉर्ज लेमेंटर ने। तो पूछा जाता है कि बिग बैंग थ्योरी किसने स्टार्ट की थी, तो जॉर्ज लेमेंटर ने शुरू की थी। 2001 में कुछ हुआ था जो बिग बैंग की पुष्टि की गई थी, और ये किस तरह से की गई थी वो मैं आप लोगों को अभी डिटेल में बताऊंगा। और फिर उसके बाद आते हैं कुछ टर्म्स, जैसे 2010 हो गया, 2001। इसके बाद कुछ टर्म्स है जैसे लिमन अल्फा ब्लॉब्स हो गया, Andromeda, Milky Way, Mandakini, even ये सारे जो नाम आप लोगों को यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं ये सभी आपके इंग्लिश में भी इसी तरीके से होंगे। ओरियन नेबुला हो गया, प्लेनिमस हो गया, साइरस या डॉग स्टार हो गया, प्रॉक्सिमा सेंचुरी हो गया, इंग्लिश और हिंदी सभी में ये इसी तरीके से बोले जाते हैं। तो ये आप लोगों को याद करने हैं। सबसे पहले आप इस लिस्ट को करने की कोशिश कीजिए, या सिंपली एक पेज में अगर आप इसे जूम करेंगे तो आप लोग फिर से वही कर सकते हैं कि जैसे आप लोगों ने इसे 140 इस तरह से कर लिया तो आप लोगों को याद होना चाहिए कि 140 जो है उसमें क्या हुआ था। तो उसमें टॉलमी ने कुछ बोला था, क्या बोला था उसके बारे में हम सारी चीज़ें अब डिस्कस करने वाले हैं। तो जूम करके पीडीएफ का अच्छा यूज़ कीजिए, काफ़ी आपको हेल्प मिलेगी चीज़ों को प्रैक्टिस करने में, सेल्फ जो एक तरह से टेस्ट आप लोग कर सकते हैं। तो सबसे पहले जो टॉलमी है, टॉलमी ने वन फोर्टी में क्या कहा था कि ब्रह्मांड पृथ्वी के केंद्र में है, जो कॉस्मोस है वो क्या है आपका पृथ्वी के केंद्र में है, वह सूर्य इसकी परिक्रमा करता है। तो आप लोग टॉलमी की बात जो थी वो ये था कि जो कॉस्मोस है उसके जो सेंटर में है वो क्या है, वो आपका अर्थ है, ठीक है, पृथ्वी है, अर्थ है, और जो सन है, सन उसके चारों तरफ घूमता है। ये कही थी, ये बात कही थी किसने, टॉलमी ने, और इसे जियोसेंट्रिक भी कहा जाता है। उसके बाद आता है आपका कॉपरनिकस, और इसमें कॉपरनिकस ने 1543 में कहा था कि आ, दी थी, उसने एक जो कॉन्सेप्ट दिया था वो कहा था उसने हेलियोसेंट्रिक कॉन्सेप्ट। हीलियोसेंट्रिक में देखिए, पहले जियोसेंट्रिक में क्या कहा जा रहा था, जियोसेंट्रिक में कहा जा रहा था कि जो पृथ्वी है वो सेंटर में है, ठीक है, जो पूरा कॉस्मोस है उसके सेंटर में पृथ्वी है, अर्थ है, ठीक है। और जो दूसरी बात कही गई थी हेलियोसेंट्रिक, हेलियोसेंट्रिक में ये बात कही गई तो जो सन है वो आ, सेंटर में है, किसके, पूरे कॉस्मोस का। अब उसके बाद 1805 में हर्शेल आया और हर्शेल ने क्या किया, अपने जो दूरबीन थी या हम कहें कि टेलीस्कोप था, टेलीस्कोप से उन्होंने क्या किया, सौर मंडल को देखा, मीन्स जो सोलर सिस्टम है, सौर मंडल मीन्स सोलर सिस्टम, उसने पूरी गैलेक्सी को देख लिया वहाँ से, और उसने कहा, हर्शेल ने कहा कि जो सोलर सिस्टम है वो गैलेक्सी का सिर्फ एक पार्ट है, ठीक है, जो सौर मंडल है वो आकाशगंगा का क्या है, सिर्फ एक पार्ट है। ये बात किसने कही, हर्शेल ने कही। अभी हम देखिए डेवलपमेंट पढ़ रहे हैं, जितना अच्छे से आप डेवलपमेंट को समझेंगे कि जो जियोग्राफी का डेवलपमेंट हो रहा है वो किस तरीके से हुआ, जो कॉन्सेप्ट किस तरह से बिल्ड करने हैं आप लोगों को, अगर ये सारी चीज़ें आप लोग करेंगे तो डेफिनेटली आपकी जो जियोग्राफी में पकड़ होगी वो बहुत अच्छी हो जाएगी। बाद में आपको बहुत सारे फैक्ट याद होने शुरू हो जाएंगे। अब बात आती है 1925 में, तो 1925 में पी हबल ने कहा कि जो कॉस्मोस है उसका जो पूरा स्फेयर है वो कितना है, 250 मिलियन क्या है आपका प्रकाश वर्ष में।
250 करोड़ प्रकाश वर्ष। अब यहाँ पे जो प्रकाश वर्ष लिखा हुआ है इसको इंग्लिश में लाइट ईयर बोलते हैं, ठीक है, लाइट ईयर। और लाइट ईयर पूछा भी जाता है कि जो आ, अगर दो प्लैनेट हैं उनके बीच की दूरी हमें क्या करनी है, पता करना है, डिस्टेंस पता करनी है, planet one and planet two की दूरी अगर हमें पता करनी है तो हम किससे करेंगे, तो लाइट लाइट ईयर से करते हैं। हम किलोमीटर या मीटर इस तरह से यूज़ नहीं कर सकते, हमें प्रकाश वर्ष या लाइट ईयर से हम उसे यूज़ करते हैं। उसके बाद आता है big bang theory. Big bang 60-70 में के बीच में चला और बिग बैंग थ्योरी दी किसने थी, जॉर्ज लैमेंटर। तो जॉर्ज लैमेंटर ने कहा कि जो ये पूरा कॉस्मोस था, ये कॉस्मोस एक आग का गोला था और उसमें एक क्या हो गया, बैंग ब्लास्ट हो गया, और ब्लास्ट होने से क्या हो गया, बाकी चीज़ें बनी। और आ, एक हम कहें कि एक टेक्निक होती है एमएपी, हो सकता है कि इसमें आप लोगों को इसका एब्रीवेशन पूछ लिया जाए, तो माइक्रोवेव एनिस्ट्रोट्रॉफी प्रोब जो है नासा ने इसी से बिग बैंग की पुष्टि की थी। कब की थी, 2001 में। तो आप लोगों को याद रखना है कि जो बिग बैंग थ्योरी थी वो किसने दी, जॉर्ज लैमेंटर ने। एमएपी टेक्निक यूज़ किसने की थी, नासा ने। और फिर उन्होंने पुष्टि कर दी थी कि हाँ, मीन्स उन्होंने मान लिया था, ये बात साबित कर दी थी, प्रूफ कर ली थी कि जो पृथ्वी का जितनी भी चीज़ें बनी है वो बिग बैंग थ्योरी से बनी है। अब इस चीज़ को प्रूफ करने के लिए थर्टीन थर्टी मार्च 2010 में European Centre for Nuclear Research CERN ने क्या किया कि एक मशीन बनाई। उस मशीन का नाम था LHC, large hadron collider. तो लार्ज हैड्रन कोलाइडर जो मशीन थी उसके अंदर उन्होंने हिग्स बोसान, या एक ये माना जाता है कि जो हिग्स बोसान है वहाँ से पूरी दुन, पूरी दुनिया की क्या हुई है, उत्पत्ति हुई है या शुरुआत हुई है, स्टार्टिंग हुई है, और हिग्स बोसान को ही गॉड पार्टिकल भी बोला जाता है। तो लार्ज हैड्रन कोलाइडर मशीन बनाई गई थी किस चीज़ को प्रूव करने के लिए, बिग बैंग थ्योरी को प्रूव करने के लिए। उसके बाद आता है एक, पूछा जा सकता है कि जो लिमन अल्फा ब्लॉब्स है ये क्या है, तो ये आपका क्या है, आकाशगंगा है, या इंग्लिश में कहें तो गैलेक्सी से कहते हैं। एंड्रोमेडा क्या है, एंड्रोमेडा जो पृथ्वी के, जो अर्थ के सबसे नज़दीक जो आकाशगंगा है या गैलेक्सी है वो एंड्रोमेडा है। मिल्की वे, मिल्की वे रात को दिखाई देती है। अगर रात को जो लोग इसे जानते हैं वो लोग मिल्की वे को देख सकते हैं। और मंदाकिनी, मंदाकिनी हमारी गैलेक्सी है, क्योंकि हम भी एक गैलेक्सी का हिस्सा हैं, तो उसका, उस गैलेक्सी का नाम मंदाकिनी है। 1609 में गैलीलियो ने अपने टेलीस्कोप से देखा गैलीलियो ने 1609 में अपनी दूरबीन से आ, किसको देखा? आ, पूरी पूरी जो हमारी मंदाकिनी है उसको देखा, मीन्स हमारी जो आकाशगंगा है और कहीं तो गैलेक्सी है, और जो मिल्की वे है वो पार्ट है, अब हमारी जो गैलेक्सी है उसका पार्ट मिल्की वे है, इसीलिए ये हम उसे देख पाते हैं। आगे चलते हैं, वो है आपका ओरियन नेबुला। ओरियन नेबुला क्या होता है? ओरियन नेबुला होता है सबसे ठंडे तारों का ग्रुप। अगर अब ठंडे तारे का मतलब ये होता है कि उनमें जो एनर्जी है वो नहीं है। प्लेनिमस, प्लेनिमस जुड़वा तारों का समूह, या हम कहें कि ट्विंस, दो अगर स्टार हैं तो दो स्टार हैं हमारे पास, तो इस तरह का जो है उसे हम प्लेनिमस वर्ड यूज किया जाता है। और ओरियन नेबुला, ठीक है, ये आपको ठंडे से याद रखना है। साइरस या डॉग स्टार क्या है? ये सबसे ब्राइटेस्ट ब्राइटेस्ट स्टार है, यहाँ पे लिख लेते हैं स्टार, तो ब्राइटेस्ट स्टार का नाम क्या है? साइरस या dog star. Proxima Centauri, Proxima Centauri हमारा सबसे निकटतम तारा है, मीन्स सबसे जो नियरेस्ट हमारा स्टार है वो क्या है आपका? Proxima Centauri. Red giant या रक्त दानव किसे कहा जाता है? तो रेड जाइंट एक तरह का क्या होता है? रेड स्टार होता है, और जो रेड स्टार है वो कब हो जाता है? जब वो ठंडा हो जाता है। सुपरनोवा एक तरह का इंसिडेंट है, और जब भी कोई विस्फोट की घटना होती है, कभी ब्लास्ट की घटना होती है, इंसिडेंट होता है स्टार्स के अंदर, तो उसे हम सुपरनोवा बोलते हैं। अगले दो टर्म हैं आप लोगों के लिए, वो हैं आपका fossil star and white dwarf. दोनों के दोनों एक ही चीज़ हैं। ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है समझना। यहाँ से एक चीज़, एक वर्ड और पूछा जाता है कि जो चंद्रशेखर सीमा या चंद्रशेखर लिमिट जिसे कहा जाता है वो क्या चीज़ होती है, वो हमें यहाँ पर समझने को मिलेगी। तो फॉसिल स्टार या वाइट ड्वार्फ किसे कहते हैं? यदि किसी जो स्टार है उसका मास, किसी तारे का जो द्रव्यमान है वो वन पॉइंट एम एस, तो एम एस को क्या कहेंगे हम? मास ऑफ सन, ठीक है। तो one point four M S से कम हो जाए तो आ, से कम हो, ठीक है, तो वो क्या बन जाएगा? फॉसिल स्टार बन जाएगा या वाइट ड्वार्फ बन जाता है। इसमें इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि जो द्रव्यमान है अगर वो one point four M S, जो आप लोग देख सकते हैं कि एम एस क्या है आपका सन का द्रव्यमान है या मास है से कम हो तो वो अपनी नाभिकीय ऊर्जा जो होती है उसे खोकर क्या कर, क्या बन जाता है, वाइट ड्वार्फ बन जाएगा। और इसी को हम फॉसिल स्टार भी कहते हैं। और जब ये बन, जब ये पूरा जो फॉसिल स्टार है जब ये ठंडा होकर ब्लैक ड्वार्फ बन जाता है, यहाँ पे आप लोगों को ब्लैक ड्वार्फ भी लिख लेना है, अपने लिए नोट कर लीजिएगा, यहाँ पे ब्लैक ड्वार्फ बन जाता है, यही जो आ, बनते जा रहा है, ठीक है। तो इसके बाद ये ब्लैक ड्वार्फ बन जाता है और जो 1.4 ms है इसको चंद्रशेखर सीमा कहा जाता है। ये आप लोगों को याद रखना है कि चंद्रशेखर सीमा जो होता है 1.4 ms होता है। और अगर इससे ज़्यादा मास हो गया, 1.4 ms से ज़्यादा हो गया, कहने का मतलब ये कि जो सन है उससे ज़्यादा हो गया, तो ये इसके मुक्त घूमते इलेक्ट्रॉन जो ज़्यादा उनका वेलोसिटी जो है वो बहुत ज़्यादा हो जाती है और वो उनका जो न्यूक्लियस होता है, जो नाभिक होता है, उसे छोड़कर बाहर चले जाते हैं और उसमें सिर्फ बचे रह जाते हैं न्यूट्रॉन, और इसको हम न्यूट्रॉन तारा या पल्सर कहते हैं। ये आप लोगों को नीचे देखना देखने को मिलेगा। जब क्या हो रहा है 1.4 ms से ज़्यादा मास हो जाए तो इसमें से क्या निकल जाएंगे, इलेक्ट्रॉन निकल जाएंगे और सिर्फ न्यूट्रॉन बच जाते हैं। तो इसलिए इसको क्या कहते हैं हम, न्यूट्रॉन बन जाते हैं। फिर ये धीरे धीरे क्या बन जाएगा आपका, आगे चलकर ये सिकुड़ता जाएगा और यही इसी को फिर बाद में ये ब्लैक होल बन जाते हैं। अब एक आता है रॉग ब्लैक होल, रॉग, ठीक है, R O U G E जो है रॉग ब्लैक होल जो है, रॉग ब्लैक होल अगर दो ब्लैक होल एक सामने हो जाते हैं तो उन्हें हम रॉग ब्लैक होल कहते हैं। और जो क्वेसर है, क्वेसर वर्ड को आप लोगों को याद रखना है, वो है आपका shining star. Shining star quasar का दूसरा वर्ड आप लोगों को याद रखना है शाइनिंग स्टार। तो होपफुली आप लोगों को ये पूरा समझ में आ गया होगा। जितने यहाँ पे वर्ड्स लिखे हुए हैं इनसे रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और आप लोगों को ये जो बेसिक एक आइडिया है चीज़ों के बारे में वो आप लोगों को याद हो जाना चाहिए। धीरे धीरे आप लोगों को जियोग्राफी का अच्छा नॉलेज हो जाएगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, अगली क्लास में। तब तक के लिए गुड बाय।